घरेलू बाजारों में दाल दलहनों के ऊँचे भाव, चने के उत्पादन में गिरावट की आशंका तथा आगामी आम चुनावों को देखते हुए केंद्र सरकार ने पीली मटर के आयात की समय सीमा को एक माह के लिए बढ़ाने का निर्णय लिया है। दरअसल भारत ने अप्रैल 2024 तक पीले मटर के शुल्क मुक्त आयात की समय सीमा एक महीने के लिए बढ़ा दी है। दिसंबर की शुरुआत में केंद्र सरकार ने मार्च 2024 तक पीले मटर के शुल्क मुक्त आयात की अनुमति दी थी। सरकार ने देश में दालों की कीमतों को कम बनाए रखने के लिए यह कदम उठाया था। मिली जानकारी के मुताबिक पीले मटर के आयात पर पहली बार शुल्क नवंबर 2017 में 50 फीसद की दर से लागू किया गया था। दरअसल भारत मुख्य रूप से कनाडा और रूस से पीली मटर का आयात करता है। वहीं घरेलू बाजारों में दलहनों और खासकर arhar का भाव काफी ऊँचे स्तर पर मजबूत बना हुआ है। हालाँकि म्यांमार से जल्द ही इसकी कुछ खेप भारतीय बंदरगाहों पर पहुँचने की संभावना है, लेकिन सरकार दलहनों के मामले में कोई भी रिस्क नहीं उठाना चाहती। इसीलिए 6 दिसंबर 2023 को जब पीली मटर के शुल्क मुक्त आयात की अनुमति दी गई थी, तब इस, इसकी समय सीमा 31 मार्च 2024 तक ये सोचकर तय की गई थी कि इन चार महीनों में इसका भारी आयात हो जाएगा और फिर घरेलू फसल भी तैयार होकर मंडियों में आने लगेगी। और ये अनुमान सही भी है। भारत में रूस और कनाडा सहित कुछ अन्य देशों से पीली मटर का विशाल मात्रा में आयात हो रहा है, लेकिन घरेलू बाजारों में दलहनों की कीमतों पर मनोवैज्ञानिक दबाव डालने के लिए सरकार ने मटर आयात हेतु बिल ऑफ लैंडिंग की तिथि फिलहाल एक महीने के लिए बढ़ा दी है। Bureau report, market times TV.